Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आप सभी को पता है कि 69,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा और अन्य भर्तियों को लेकर जो भी अपडेट होती है सुबह की वीडियो में आप सभी को प्रोवाइड कर दी जाती है। एक बार फिर से दोस्तों आप सभी के बीच हाजिर हूँ, जहाँ पे हम 69,000 को लेकर तमाम अन्य भर्तियों को लेकर भी इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कट ऑफ की सुनवाई को लेकर। अगली कॉज लिस्ट भी आ चुकी है दोस्तों, कब सुनवाई होने वाली है। साथ में दोस्तों हम बात करने वाले हैं सहायता प्राप्त स्कूलों की नियमावली को लेकर, जिसमें संशोधन किया गया शिक्षक भर्ती के लिए। किस तरीके से दोस्तों गुणांक जो बनेगा, किस तरीके से आने वाली भर्ती के अंदर उनकी मेरिट बनाई जाएगी, जो जो चीज़ें होगी दोस्तों वो उस वीडियो में हम कवर कर लेंगे। साथ में हम बात करने वाले नियुक्ति पत्र पर नियुक्त शिक्षकों में झूल रही है 29,334 पदों पर भर्ती। और अगर हम बात करें एलटी ग्रेड में प्रमोशन की, हालांकि मैं तो चाहूँगा पहले जॉब मिल जाए, बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर दोस्तों बताया गया कि 10 साल बाद एलटी ग्रेड में होगा प्रमोशन, लेकिन 1.5 साल हो चुका, अभी तक तो जॉब ही नहीं मिली एलटी ग्रेड की। चलिए कोई बात नहीं, सारी चीज़ें हम कवर कर लेते हैं वन बाई वन। सबसे पहले हम दोस्तों बात करेंगे अपने कट ऑफ पे लेकर। उससे पहले आप वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों कट ऑफ पर ही हम बात कर लेते हैं। जैसा कि आप सभी को पता ही है कि 69,000 को लेकर कल एक सुनवाई होनी थी, जो कि दोस्तों जज साहब ने परसों ही दोस्तों क्लियर कर दिया था कि 9 तारीख को होने वाली है, लेकिन रजिस्ट्री के थ्रू दोस्तों हमें कल पता चला, जिसकी वजह से कल दोस्तों काफ़ी ज़्यादा छात्र परेशान थे। हर बार 69,000 के अंदर देखने के लिए ऐसा मिलता रहता है 69,000 में, जो किसी के केस में नहीं होता होगा, मुझे ऐसी उम्मीद है, क्योंकि जितनी परेशानियां 69,000 शिक्षक भर्ती कट ऑफ के केस में देखने के लिए मिली है, शायद ही किसी के केस में देखने के लिए मिली हो। चाहे हमने वो धरना प्रदर्शन देखा हो, या फिर हमने जज साहब का आना जाना देखा हो, या जज साहब की छुट्टियाँ देखी हो। बहुत सारे ऐसे दोस्तों जो है मुद्दे देखने के लिए मिले, जिस वजह से हमारा जो केस है वो नहीं हो पाया। कल भी कुछ ऐसा ही देखने के लिए मिला। इरशाद अली जी किसी दूसरी बेंच के अंदर बैठे हुए थे, जिस वजह से उन्होंने कट ऑफ केस को नहीं सुना। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इससे जो छात्र कहते हैं कि सर क्या हमारा केस इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट तो है, ऐसा नहीं है, हमारा केस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि एक बार जब मैंने आप सभी को बताया था कि इसमें 4,10,000 छात्र हैं और अगर मैं मल्टीप्लाई 4 के साथ कर दूं तो 16,40,000 के आसपास दोस्तों फैमिलियाँ इससे जुड़ी हुई हैं। जो लोग दोस्तों इससे जुड़े हुए हैं वो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर परेशान हैं। लेकिन अब न्यायालय दोस्तों इस चीज़ को किस तरीके से ले रहा है, किस तरीके से इस चीज़ को समझा जा रहा है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। क्योंकि कल के वीडियो के अंदर भी मैंने आप सभी से कहा था कि अब जिस तरीके से दोस्तों हमारी जो सुनवाई की डेट लग रही है, पहली चीज़ तो ये है कि दोस्तों पिछले हफ्ते लगातार 3 सुनवाई हुई, इसकी खुशी भी हुई थी, लेकिन इस हफ्ते काफ़ी ज़्यादा बुरा रहा, एक ही सुनवाई देखने के लिए मिली, हालांकि ऐसा सोचा नहीं था। अब अगली डेट दोस्तों आप सभी को पता है कि 9 तारीख लगी है, मैं आपको कॉज लिस्ट भी दिखा दूंगा, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अब 9 तारीख को दोस्तों जो आप सभी की सुनवाई होने वाली है, उसके अंदर मैं चाहता हूँ कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से अपील की जाए, जैसे कि एजी साहब ने पहले आकर के बोला था कि इस मामले को जल्दी सुना जाए, अब जल्दी के चक्कर में दोस्तों तब भी लेट हो ही जाए, फिर से सरकार की तरफ से एक अपील की जानी चाहिए, तभी 69,000 का केस जल्दी समाप्त होगा, अदरवाइज इसी तरीके से लटका रहेगा।
तो कहीं ना कहीं अगर इस पर जाकर के सरकार की तरफ से कोई अपील आती है कि इस मामले को लॉन्ग टर्म के लिए सुना जाए, अगर मैं कहता हूँ इस केस को 2 दिन लगातार पूरे दिन सुन लिया जाए तो इतनी लंबी डेटों का हमें इंतजार ही नहीं करना पड़ेगा। जो दोस्तों कल मैंने आप सभी से कहा कि अब नहीं लगता है कि 2019 के अंदर ऑर्डर रिजर्व हो सकता है, क्योंकि आप सभी को पता है समय कम रह गया है और अभी बहस जो है ज़्यादा रहेगी, क्योंकि शिक्षा मित्रों के वकीलों का आप सभी को पता है अभी 4 वकील बाकी, जिसमें से अभी एक वकील का सबमिशन अभी एक दिन और ले लेगा, जो कि अगली सुनवाई पर दोस्तों उनका सबमिशन समाप्त हो जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों मेरा कहना है कि कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से और इस पर एप्लीकेशन देनी चाहिए कि मामले को जल्दी से सुनने के लिए लंबा सुना जाना चाहिए, सिर्फ 1 घंटा जो है काफ़ी नहीं है। अब कुछ लोगों का कहना होगा कि ये तो दोस्तों कोर्ट का निर्णय होगा, ऐसा नहीं है अगर सरकार एप्लीकेशन देगी तो वो दोस्तों कोर्ट इस बात को लेकर मान भी लेगी, इसमें कोई परेशानी की जरूरत नहीं है। लेकिन सरकार को अब ये चीज़ करनी होगी, छात्रों को दोस्तों ज्ञापन सौंपने होंगे तभी ये काम जल्दी हो पाएगा, अदरवाइज मामला लटकता ही जा रहा है और लटकते लटकते पता नहीं कहाँ तक पहुंचने वाला है। आप सभी को याद होगा महाराष्ट्र चुनाव के लिए संडे के दिन दोस्तों कोर्ट जो खुला था, सैटरडे को याचिका डाली गई, उसी दिन याचिका एक्सेप्ट हो गई और संडे को कोर्ट खुला। बहुत बड़ी बात होती है संडे को कोर्ट खुल के दोस्तों उसी दिन सारे के सारे वकील सुप्रीम कोर्ट के अंदर गए और मंडे को भी सुनवाई और ट्यूसडे को जो है ऑर्डर आ चुका था आप सभी के सामने। तो कहीं ना कहीं 2 दिन सुनवाई होती है, तीसरे दिन डिसीजन आ जाता है। तो क्या इसमें ऐसा देखने के लिए नहीं मिल सकता है कि सुबह 10:30 बजे से सुनवाई हो जाए और अगर सुनवाई 4 बजे तक चलेगी तो मुझे इतना पता है कि उस दिन शिक्षा मित्रों के लगभग आधे से ज़्यादा वकीलों के सबमिशन जो है पूरे हो जाएंगे, बचे हुए के दोस्तों अगले दिन समाप्त हो जाएंगे। तो कट ऑफ की जो सारी की सारी बहस है वो 2 या 3 दिन के अंदर भी समाप्त हो सकती है अगर सरकार इस पर जाकर के एप्लीकेशन प्रोवाइड करे कोर्ट के अंदर। तो अब मैं आप सभी के सामने बात करूं कॉजेस को लेकर, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि high court of judiciary at Allahabad Delhi causes Lucknow bench 9/12/2019 की दोस्तों जैसा कि कल ही मैंने आप सभी को बता दिया था कि 9 तारीख की दोस्तों आप सभी की डेट लगने वाली है और 9 तारीख को ही लगी है। और समय को लेकर भी दोस्तों आप सभी को जो मन में संशय था वो भी आपके सामने ही दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं। 3:15 पर दोस्तों आप सभी का केस लगाया गया। अब 3:15 के बाद भी हमारे पास 1 घंटा होता है, लेकिन उस 1 घंटे के अंदर होता है कि जज साहब जब तक आप आते हैं तब तक कहीं ना कहीं 3:20 या 22-25 मिनट हो जाती हैं और उसके बाद दोस्तों जो समय कम से कम 10-15 मिनट पहले ही ख़राब हो चुके होते हैं। तो इस वजह से जो मामला है वो लंबा खिंचता जा रहा है। अब आने वाले समय के अंदर अभी 4-5 वकीलों का बोलना बाकी है, तो मुझे नहीं लगता कि जो बचे हुए दिनों के अंदर उन सभी का सबमिशन पूरा हो पाएगा, क्योंकि अगर दोस्तों कुछ चीज़ें रह जाती हैं उनके जवाब देने के लिए रिजॉइंडर भी दाखिल किया जाएगा। अगर रिजॉइंडर दाखिल किया जाता है, जैसे कि अगर शिक्षा मित्रों की तरफ से काउंटर आएगा, इधर से रिजॉइंडर जाएगा, तो कहीं ना कहीं दोस्तों जो है मामला लटक जाएगा। इस वजह से अब जो मामले की अगर पूरे दिन सुनवाई हो जाए, 2 दिन भी, तब भी काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिल सकता है। सिंगल बेंच के अंदर 45 दिन सुनवाई चली थी, उसमें आप सभी को पता होगा कम से कम 3-4 बार पूरे दिन केस को सुना भी गया था और 2:15 बजे से केस लगता था, तब जाकर के मामला वहाँ समाप्त हुआ था। अब ऐसा ही दोस्तों यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। एक तरफ शिक्षा मित्रों ने बोला था कि 2 या 3 दिन में उनका सबमिशन समाप्त हो जाएगा, 5 दिन निकल चुके हैं। हालांकि दोस्तों आप सभी को पता है समय कम मिला है और उसके बाद दोस्तों अब आने वाले समय के अंदर भी समय कम ही मिल रहा है, जिस चीज़ को लेकर जो है समस्या क्रिएट होती जा रही है। तो फिलहाल दोस्तों आप सभी के सामने कॉज लिस्ट आ चुकी है कट ऑफ मुद्दे की, आप यहाँ देख सकते हैं। 9 तारीख को आप सभी की अगली सुनवाई होने वाली है, जिसको लेकर दोस्तों सारी चीज़ें मैंने आप सभी को कल जो है बता दी थी। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों अपनी अगली अपडेट की तरफ। छोटी सी अपडेट है एलटी ग्रेड को लेकर, ज़्यादा लंबी दोस्तों इस पर बात करने का फायदा नहीं है। 10 साल बाद एलटी ग्रेड शिक्षकों का होगा प्रमोशन, 1.5 साल हो चुका अभी तक नौकरी नहीं मिली है प्रमोशन की। यहाँ पर अखबार वाले बात कर रहे हैं। राजकीय हाई स्कूल एवं इंटर कॉलेज में पढ़ा रहे एलटी ग्रेड शिक्षकों को प्रमोशन प्रवक्ता पद पर 10 साल बाद होने जा रहा है। शिक्षा निदेशालय सभी मंडलों में शिक्षकों की CR जुटा रहा है। माना जा रहा है कि जनवरी में सरकार शिक्षकों को तोहफा दे सकती है। हालांकि इनकी जो बात की पुरानों की बात की है, लेकिन मैं फिलहाल नई की बात कर रहा हूँ। ये तो लगे हुए इनको प्रमोशन की बात की बात है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि सबसे पहले तो दोस्तों एलटी ग्रेड में नौकरी मिलनी चाहिए, क्योंकि 1.5 से 2 साल होने वाला है, अभी तक मामला जो है लटका हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं एडेड स्कूलों के बारे में। प्रधानाध्यापक के न्यूनतम आयु दोस्तों जो है 30 वर्ष की गई है। साथ में सहायता प्राप्त स्कूलों में शिक्षक भर्ती की संशोधित नियमावली जारी कर दी गई है। किस तरीके से दोस्तों गुणांक बनाया जाएगा पहले तो आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। ऐसे तय होंगे सहायक शिक्षक भर्ती के गुणांक। हाई स्कूल परीक्षा में 50% अंक होने वाले 5 गुणांक लिया जाएगा। इंटरमीडिएट में 55 का 5.5 गुणांक लिया जाएगा। स्नातक की अगर हम बात करें दोस्तों 60% में से 6 लिया जाएगा। जैसे कि आपका सुपर टेट का गुणांक बनता है लगभग दोस्तों वही चीज़ें आप सभी को यहाँ देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि आपने 69,000 दिया है तो आपको ज़्यादा इसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों गुणांक का जो फेर फेर देखने के लिए मिलने वाला है। और साथ में दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। प्रदेश के सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल प्रधानाध्यापक की भर्ती के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष निर्धारित की गई है। प्रधानाध्यापक पद पर भर्ती के लिए सहायता प्राप्त अध्यापक भर्ती की शैक्षिक योग्यता के साथ किसी मान्यता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल में 5 वर्ष पर अनुभव भी अनिवार्य किया गया है। बेसिक शिक्षा विभाग अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार की ओर से जारी शासन आदेश के अनुसार सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक भर्ती के लिए शैक्षिक योग्यता स्नातक न्यूनतम 50% अंक के साथ बीएड, बीटीसी या डीएलएड डिग्री की टीईटी होगी और आयु सीमा में 21 से 40 वर्ष की निर्धारित की गई है। एससी, एसटी की ओबीसी अभ्यर्थियों को आयु सीमा में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। बेसिक शिक्षा निदेशक भर्ती परीक्षा सफल अभ्यर्थियों को उनके गुणांक के विकल्प के अनुसार ऑनलाइन ही जिला में व स्कूलों में आवंटन करेंगे और बीएसए के निर्देश से प्राप्त सूची के अनुसार चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन के इसके बाद संबंधित स्कूलों में प्रबंध को नियुक्ति के लिए आदेश देंगे। मान्यता प्राप्त स्कूलों के लिए भी बनेगी समिति। मान्यता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक भर्ती के लिए प्रबंध तंत्र प्रबंध कार्यकारिणी के 2 सदस्यों की समिति की गठित की जाएगी। सहायता प्राप्त अध्यापक भर्ती के लिए प्रबंध स्कूलों में प्रधानाध्यापक और प्रबंधन के 2 सदस्यों की समिति बनेगी। वहीं बीएसए के अनुमोदन की बिना किसी सहायक शिक्षक या प्रधानाध्यापक की निलंबन 60 दिन के बाद प्रभावी नहीं रहेगा। बीएसए के अनुमोदन के किसी भी सहायक अध्यापक व प्रधान अध्यापक को हटाया नहीं जा सकेगा। एक सवाल पिछली बार देखने के लिए मिला था, काफ़ी लोगों ने पूछा था कि सर क्या SC ST OBC के लिए भी 50% रहेगा। यहाँ पर दोस्तों जो बात की गई स्नातक के अंदर न्यूनतम 50% अंक के साथ BEd BTC या DElEd आपके पास होना चाहिए। अब आप सभी का जो आरक्षण होता है 5%, वो तो दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलता है। जो यहाँ पे देखने के लिए बताया वो अनरिजर्व के लिए 50 बताया गया है, मतलब अनरिजर्व कैटेगरी से आपको जो है 50% चाहिए। बाकी दोस्तों जो आरक्षित है उनके लिए तो आरक्षण मिलेगा, तो आपको इस बात को लेकर बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। SC ST OBC को लेकर आपको वहाँ पर वो देखने के लिए मिलने वाला है, क्योंकि जो चीज़ें यहाँ बताई जाती है वो अनरिजर्व के लिए ही बताई जाती हैं। अब हम बढ़ते हैं दोस्तों अपनी अगली अपडेट की तरफ। नियुक्ति पत्र पर नियुक्त शिक्षकों में झूल रही है 29,334 पदों पर भर्ती। किसी प्रतियोगी एक नियुक्ति पत्र नहीं मिला तो कुछ प्रतियोगियों ने कुछ पत्र हासिल करके अन्य शिक्षक बनने का मौका खत्म कर दिया है। बेसिक शिक्षा परिषद उच्च प्राथमिक स्कूलों में 29,334 विज्ञान गणित शिक्षक चयन का यह फलसफा है कि 7 चरण की काउंसलिंग के बाद ही भर्ती के करीब 1/4 पद दोस्तों खाली पड़े हुए हैं। आवेदक हाईकोर्ट से लेकर शीर्ष कोर्ट तक दौड़ लगा रहे हैं, लेकिन आगे चयन शुरू नहीं हो पाया। और साथ में सपा शासन में 11 जुलाई 2013 को भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था। अभ्यर्थियों को 500 रुपये प्रति जिला शुल्क लिया गया था। अधिकांश ने कई जिलों के लिए आवेदन किया। चयन के लिए काउंसलिंग के 7 चरणों में हुई, लेकिन एक ही तारीख यह प्रक्रिया होने से मेधावी अभ्यर्थियों में कई जिलों में चयनित हो गए और 21 सितंबर 2015 को भर्ती की करीब 70% पदों पर चयनितों को नियुक्ति पत्र दे दिया गया। इस तरह चयनित होने वाले भर्ती के तमाम पद खाली रह गए और अभ्यर्थियों ने सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत जानकारी एकत्र की और इसमें आजमगढ़ जिले में 708 नियुक्ति पत्र बांटे गए, उनमें से 143 ज्वाइन नहीं हुए। और बलरामपुर की अगर बात करें तो 440 में से 80 गाजीपुर में, अगर हम बात करें 542 से जिसमें से 83, अगर हम बात करें प्रतापगढ़ की तो वहाँ पर 450 में से 120 और बरेली में 529 में से 207, गोंडा की अगर हम बात करें 575 में से 87 और अगर हम शाहजहाँपुर की बात करते हैं 565 में से 106, हरदोई में 201 में से दोस्तों आप सभी के सामने सॉरी यहाँ पर बताया गया हरदोई में 201 में बस बताया इतना ही है। सीतापुर में 463 की ज्वाइनिंग नहीं किया गया। और जूनियर संघर्ष मोर्चा अध्यक्ष अमित मिश्र का कहते हैं कि इन पदों पर आवेदन करने वाले अभ्यर्थी ज्वाइन न करने वाले पदों को रिक्त मानकर नियुक्ति प्रक्रिया आगे बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। तो फिलहाल ये थी दोस्तों तमाम शिक्षक भर्तियों को लेकर लेटेस्ट अपडेट। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और साथ में यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि 13 दिसंबर तक वेबसाइट पर ब्यौरा अपलोड किया जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है सुप्रीम कोर्ट ने इसका ब्यौरा भी मांगा गया है। तो ये थी दोस्तों आज सभी तमाम भर्तियों को लेकर लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते हैं। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye and thank you for watching this video.